आप सभी लोगों को एस पी पांडे का नमस्कार। बच्चों, हम लोग ट्रेलिंग जीरो की संख्या पढ़ रहे थे, जिसमें हमने Part-1 पढ़ा, Part-2 पढ़ा। Part-2 में हमने देखा कि अगर कोई भी फैक्टोरियल है तो उस फैक्टोरियल में अगर हमें ज़ीरोज़ की संख्या को निकालना है तो ज़ीरोज़ की संख्या को निकालने के लिए हम लोग 10 की पावर कैलकुलेट करते हैं। और हमने ये भी सीखा कि 10 की पावर कैलकुलेट करने का मतलब 5 की पावर निकालना और 2 की पावर निकालना, और उसमें जिसकी पावर कम है वही ज़ीरो की संख्या होती है। हमने कई क्वेश्चन के माध्यम से आपको करके भी दिखाया। Part-2 में आप लोग जा करके चीज़ों को कायदे से देख सकते हैं। Part-3 में थोड़ा सा इसी बात को हम और आगे बढ़ाते हैं और आपको समझाने का कोशिश करते हैं। इंडिसेस का एक छोटा सा रूल होता है, उस रूल को आप लोग देखिए क्या रूल होता है। इंडिसेस का ये रूल है कि a raise to the power m और into a raise to the power n, this can be written as a raise to the power m plus n. इसका मतलब अगर कभी भी दो चीज़ों का बेस बराबर हो और उन्हें आपस में मल्टीप्लाई किया गया हो तो पावर्स का आपस में क्या हो जाता है, एडिशन हो जाता है या पावर्स आपस में जुड़ जाती हैं। अब क्या बताना चाह रहा था मैं आपको, समझिएगा। कुछ क्वेश्चंस मैं आपके लिए लिखता हूँ और धीरे-धीरे इनको समझाता हूँ। जैसे पहला क्वेश्चन मैंने आपके लिए ऐसे लिख दिया, मान लीजिए लिख दिया गया फैक्टोरियल 25 और इनटू फैक्टोरियल 40, और आपसे कहा जाए कि इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई करिए और मल्टीप्लाई करके बताइए कि इसके लास्ट में या इसके अंत में जो ट्रेलिंग जीरो की संख्या आएगी या इसके अंत में जो शून्यों की संख्या आएगी वो क्या आएगी। तो आप इसको कैसे कैलकुलेट करेंगे ये समझिएगा। हमने पिछले वाले पार्ट में बहुत कायदे से ये सीख लिया है कि किसी भी फैक्टोरियल में अगर आपको ट्रेलिंग जीरो की संख्या निकालनी है तो बेसिकली आपको 5 की पावर कैलकुलेट करनी है, ठीक है ना। तो हम क्या करेंगे, इसमें 5 की पावर कैलकुलेट करेंगे और इसमें 5 की पावर कैलकुलेट करेंगे, और इस फैक्टोरियल 25 में जितनी 5 की पावर आती है और फैक्टोरियल 40 में जितनी 5 की पावर आती है उनको आपस में क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे या ऐड करेंगे, ऐड करेंगे। क्यों भाई? क्योंकि बेसिकली हम दोनों में 10 की पावर निकाल रहे हैं और 10 की पावर क्या हो रही है, 2 और 5 में जिसकी पावर कम है, किसकी पावर कम है, 5 की पावर कम है। तो बस 5 की पावर को हमने आपस में क्या किया, ऐड किया और ऐड करके जीरो की संख्या क्या कर लिया हमने, कैलकुलेट कर लिया। तो अब इसको कैसे निकालेंगे मैं साइड में करके फिर आपको दिखा देता हूँ इस बात को। इसको कैलकुलेट करने के लिए बेसिकली आपको क्या करना है, जैसे 25 है तो 25 के लिए सिंपली आपने 25 को पकड़ा, इसे आप 5 से डिवाइड करते हैं, कितनी बार डिवीजन होगा, 5 बार। फिर आप 5 को 5 से डिवाइड करेंगे, कितनी बार डिवीजन होगा, एक बार। सिंपली हमने आपसे बोला था कि अब एक की वैल्यू 5 से छोटी है तो पहले रो और पहले कॉलम को कट करिए, बाकी एलिमेंट्स को जोड़ दीजिए, कितना आया, 6 जीरोज। तो इसके लास्ट में जो शून्यों की संख्या आएगी वो कितनी आएगी, 6 आएगी।
अब दूसरा जो है मेरे पास में वो क्या है, फैक्टोरियल 40। तो फैक्टोरियल 40 के लिए मैंने 40 को कैश किया, इसे 5 से डिवाइड किया, कितनी बार डिवीजन हुआ 8, और फिर इसको 5 से डिवाइड किया, कितनी बार डिवीजन हुआ, एक बार डिवीजन हुआ। अब हम सिंपली क्या करेंगे, पहले वाले रो और पहले वाले कॉलम को कट करेंगे। 8 और 1 को जोड़ लीजिए, कितना हुआ 9, या इसके लास्ट में जो जीरोज की संख्या आएगी वो कितनी आएगी, 9 जीरोज या 9 जीरो। तो आप देखिए सिंपली इसके लास्ट में कितना जीरो आया, 6 जीरो, और इसके लास्ट में कितना जीरो आया आपका, 9 जीरो। तो 9 और 6 को जब आप जोड़ेंगे तो आपको कितना मिलेगा, 15 जीरो। या सिंपली आप ये बोल सकते हो कि इस पूरे प्रोडक्ट में जो आपको जीरोस की संख्या मिलेगी वो कितनी मिल जाएगी, 15 मिल जाएगी। चलो थोड़ा सा हम लोग और देखते हैं, एक और प्रश्न देखते हैं इसी पे। सेकंड क्वेश्चन आपसे कहता है कि find out number of trailing zero in, मैंने लिख दिया ऐसे फैक्टोरियल 60 इंटू फैक्टोरियल 80 और मल्टीप्लाई बाई फैक्टोरियल 20। और मैं आपसे बोलूं कि इनको जब आपस में मल्टीप्लाई किया जाएगा तो मल्टीप्लाई करने के बाद जो ट्रेलिंग जीरो की संख्या आएगी वो कितनी आएगी, आप इसे कैलकुलेट करिए। तो आप सिंपली बोलेंगे हम इसमें 5 की पावर कैलकुलेट करेंगे, इसमें भी 5 की पावर कैलकुलेट करेंगे और इसमें भी 5 की पावर क्या करेंगे, कैलकुलेट करेंगे। तो 5 की पावर को कैलकुलेट करके लिखेंगे और उनको आपस में क्या करेंगे, ऐड करेंगे। ऐड करने के बाद जो आएगा वही ट्रेलिंग जीरो की संख्या होगी। तो इसको कैलकुलेट करने के लिए आप क्या करेंगे, सिंपली समझिए। 60 के लिए फैक्टोरियल 60 हमने 60 को लिख दिया, इसे डिवाइड करेंगे किससे, 5 से। 5 से डिवाइड करोगे मेरे भाई कितनी बार डिवीजन होगा, 12 बार। फिर 5 से डिवाइड करेंगे 2 बार, और अब डिवीजन नहीं हो सकता, क्यों, क्योंकि जो 2 की वैल्यू है ये 5 से क्या है, छोटी है। तो हमने पहले रो और पहले कॉलम को कट किया, 12 और 2 को आप आपस में ऐड करोगे तो कितना आएगा, 14 जीरोस। तो इसके अंत में जो शून्यों की संख्या आ जाएगी वो कितनी आ जाएगी, 14। यहाँ पर मैंने 14 लिख दिया। अब बात आती है किसकी, ये जो फैक्टोरियल 80 लिखा गया है इसके लास्ट में कितना जीरो आएगा। तो सिंपली आप क्या करेंगे, 80 को लिख देंगे और इस 80 को आप डिवाइड करेंगे किससे, 5 से। 5 से डिवाइड करेंगे तो 16 85, फिर 5 से डिवाइड करेंगे तो 5 3 15। अब आप देखिए यहाँ पर पहले रो और पहले कॉलम को हमने कट किया, 16 और 3 को आप ऐड करेंगे तो 16 और 3 को ऐड करके कितना आएगा, 19 जीरोस या 19 जीरो। अब एक और बचता है, यहाँ पर हमने कितने जीरो लिख दिए भाई, 19 जीरो। फैक्टोरियल 20 आता है तो मैंने फैक्टोरियल 20 को पकड़ा और 20 को मैं डिवाइड करना शुरू करता हूँ किससे, 5 से। 5 से डिवाइड करोगे आप 4 बार होगा और 4 is less than 5, इसलिए डिवीजन क्या होगा, बंद होगा। हमने पहले रो और पहले कॉलम को कट कर दिया, इसके लास्ट में जो जीरोज की संख्या मिली वो कितनी मिल गई, चार। और अब फाइनली अगर आपको इस पूरे प्रोडक्ट में जीरो की संख्या कैलकुलेट करनी है तो सिंपली आप बीच में क्या करिए, प्लस का चिन्ह लगा दीजिए, प्लस कर दीजिए। और जैसे आप इनको प्लस करेंगे तो आप इनको सिंपली देख सकते हैं, चार और नौ कितना हुआ, तेरह, तेरह और चार सत्रह के साथ हासिल एक, एक एक दो और एक कितना हो गया आपका तीन। थर्टी सेवन जीरोज इसके लास्ट में आपके आने वाले हैं, या इसके अंत में जो शून्यों की संख्या बनेगी वो कितनी बन जाएगी, सैंतीस बन जाएगी। ठीक है, चलिए हम कुछ क्वेश्चंस लिख देते हैं, आप इनको प्रैक्टिस करिए और कमेंट बॉक्स में मुझे आंसर जरूर करिएगा कि इसका जो आंसर बनेगा वो क्या बनेगा। पहला प्रश्न मैं आपके लिए लिखूंगा, factorial 90 into factorial thirty seven into factorial twenty one. Zeros की संख्या बतानी है आपको। सेकंड क्वेश्चन में मैंने आपके लिए लिख दिया factorial 50 into factorial 99 into factorial 17। इसके लास्ट में जीरो की संख्या बतानी है। तीसरा प्रश्न मैं आपके लिए लिखूंगा factorial 15 into factorial 29 into factorial 70। इसके लास्ट में जीरो की संख्या बतानी है। चौथा प्रश्न मैं आपके लिए लिखूंगा factorial 81 into factorial 93 into factorial 120। इन सबको आपस में मल्टीप्लाई करिए और मल्टीप्लाई करके ये कैलकुलेट करिए कि इसके लास्ट में या इसके अंत में जो शून्यों की संख्या आ रही है वो शून्यों की संख्या क्या होगी। तो आप इन चार प्रश्नों को सॉल्व करेंगे, इन चारों प्रश्नों का आंसर आप अपने कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। उसके बाद एक लास्ट वीडियो जब हम लोग क्वेश्चंस पे डिस्कस करेंगे तो उसमें जितने क्वेश्चन हमने दिए हैं उन सब का सोल्यूशन आपको उस वीडियो में प्रोवाइड करेंगे। ठीक है, अब इसके बाद में थोड़ा सा अपनी बात को हम लोग और आगे बढ़ाते हैं कि इसके बाद जो हमें बेसिकली बात करनी है वो क्या बात करनी है और कैसे बात करनी है, इसे समझिएगा। ऐसा तो नहीं है ना कि केवल फैक्टोरियल में ही जीरो आएगा कि one into two into three into ऐसा कुछ लिखा होगा तभी जीरो आएगा। कुछ और भी तो केसेस बनते होंगे ना जिनमें हम लोग जीरो की संख्या को कैलकुलेट करते होंगे। अब चलिए इसके बाद में जो अगला केस मैं आपको समझाऊंगा उसमें बेसिकली हम लोग डिस्कस करेंगे multiple case. Multiple case, multiple का मतलब क्या होता है भाई? गुणज। गुणज का मतलब क्या होता है? किसी भी नंबर का हम लोग क्या करेंगे, टेबल पढ़ेंगे और टेबल में जो नंबर्स आएंगे अगर उनको आपस में मल्टीप्लाई किया जाएगा तो मल्टीप्लाई करने के बाद जीरोज की संख्या कितनी बनेगी उसके बारे में मैं आपको चर्चा करके यहाँ पर दिखाता हूँ। ठीक है, तो एक क्वेश्चन लेते हैं और उस क्वेश्चन के माध्यम से मैं अपनी चीज़ों को आगे बढ़ाता हूँ। आप इसको धीरे धीरे समझने का कोशिश करिए। जैसे मैंने पहला प्रश्न ऐसे लिख दिया आपके लिए, let us suppose मैंने लिखा two into four into six into eight into ten और इंटू एंड सो ऑन बढ़ता बढ़ता चला मैं, मैंने लिख दिया इंटू वन थाउजेंड। ठीक है, मैं कहता हूं कि इन सारे नंबर्स को आपस में क्या करिए, मल्टीप्लाई करिए और मल्टीप्लाई करके ये बताइए कि इसके लास्ट में जो जीरो की संख्या बनेगी वो जीरो की संख्या क्या होगी। तो आप बोलेंगे सीधा सीधा कि भाई देखो ये कोई फैक्टोरियल तो है नहीं, अगर ये कोई फैक्टोरियल होता तो उसमें मैं सिंपली किसकी पावर कैलकुलेट कर लेता, पाँच की पावर कैलकुलेट कर लेता, और पाँच की पावर कैलकुलेट करने के बाद में जो भी आता वो लास्ट में क्या हो जाता, जीरो का संख्या हो जाता या शून्यों की संख्या हो जाती। तो क्या करेंगे भाई, इसको अगर हम थोड़ा सा इसका कॉन्सेप्ट समझने का कोशिश करें तो आप मेरे को सिर्फ एक बात बोलेंगे कि try to convert in factorial. इसको एक बार हम लोग फैक्टोरियल में कन्वर्ट करने का कोशिश तो करें। कैसे करेंगे आप देखिएगा, ये दो का टेबल चल रहा है। अच्छा, इस दो को क्या मैं टू इंटू वन लिख सकता हूँ? आप बोलेंगे बिल्कुल। इस चार को मैं क्या टू इंटू टू लिख सकता हूँ? आप बोलेंगे बिल्कुल बोल सकता हूँ। इस छः को क्या मैं टू इंटू थ्री लिख सकता हूँ? आप बोलेंगे यस। आठ को क्या मैं टू इंटू फोर लिख सकता हूँ? आप बोलेंगे बिल्कुल लिख सकता हूँ। एंड सो ऑन बढ़ता हुआ चलूंगा। ये जो वन थाउजेंड लिखा गया है, इस वन थाउजेंड को क्या मैं टू इंटू फाइव हंड्रेड लिख सकता हूँ? तो आप बोलेंगे बिल्कुल लिख सकता हूँ। अच्छा, एक छोटी सी बात मैं आपसे पूछूं, let us suppose, मान लीजिए मैंने ऐसे लिख दिया A into B A into C multiplied by A into D. अगर मैंने ऐसे लिख दिया तो क्या इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूं कि ए एक बार मल्टीप्लाई हुआ, दो बार मल्टीप्लाई हुआ, तीन बार मल्टीप्लाई हुआ। अगर इसको मैं एक साथ करूंगा तो क्या ये A raise to the power three multiply by B into C into D ऐसा लिखा जा सकता है? आप बोलेंगे बिल्कुल लिखा जा सकता है, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो आप बोलेंगे देखिए दो में दो का मल्टीप्लिकेशन एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार एंड सो ऑन, कितनी बार हो रहा है? पांच सौ बार हो रहा है। तो जब दो में दो को एक बार हम मल्टीप्लाई करते हैं तो two raise to the power one लिखते हैं। बच्चों अगर दो में दो का गुणा दो बार किया गया है, अगर दो में दो का गुणा दो बार किया गया तो आप क्या लिखते हैं? टू का स्क्वायर लिखते हैं। अगर दो में दो का गुणा तीन बार किया गया है, two into two into two, तो इसका मतलब आप क्या लिखते हैं? Two raise to the power three. अब आप देखिए यहाँ पर दो में दो को मल्टीप्लाई किया गया है कितनी बार? पाँच सौ बार। तो अगर पाँच सौ बार मल्टीप्लाई किया गया है तो ये क्या हो गया? Two raise to the power five hundred और मल्टीप्लाई बाई अभी क्या बच रहा है आपका? One into two into three into four into and one into five hundred. एक गुणा दो गुणा तीन गुणा चार इंटू एंड सो वन और इंटू कितना? फाइव हंड्रेड। इनको हमने आपस में क्या किया? मल्टीप्लाई कर लिया।
अब जब आपने इनको आपस में मल्टीप्लाई कर लिया तो क्या आप एक बात बोल सकते हैं कि ये पूरा का पूरा जो पार्ट है आपका, ये one into two into three into four into and one into क्या है, फाइव हंड्रेड है। और अगर एक से लेकर के पाँच सौ तक की संख्याओं को आपस में मल्टीप्लाई किया गया है तो क्या मैं बोल सकता हूं कि ये फैक्टोरियल पाँच सौ होगा? तो बिल्कुल आप बोलेंगे। इसका मतलब इसे मैं ऐसे लिख सकता हूं two raise to the power five hundred और इंटू फैक्टोरियल पाँच सौ। अब मुझे क्या करना है, इसमें ट्रेलिंग जीरो की संख्या निकालनी है या अंत में शून्यों की संख्या निकालनी है। अच्छा, आप सिंपल से एक बार बताइए, क्या इस फैक्टोरियल 500 में दो नहीं आएगा? बिल्कुल आएगा। दो की ऑलरेडी 500 पावर है और इसमें पांच भी आएगा, तो दो और पांच में जो कम आएगा वही जीरो की संख्या होगी। और आपने सीखा हुआ है कि जो जीरो की संख्या कम आएगी बेसिकली वो किस में आएगी, पांच की पावर में। जो पांच की पावर होगी that will be less than power of two, और अगर पांच की पावर दो की पावर से कम होगी तो वही जीरो की क्या बनने वाली है, संख्या बनने वाली है। तो यहां पर तो कोई पांच नहीं आने वाला है, लेकिन यहां पर पांच आएगा। कितनी बार पांच आएगा इसको आप कैसे कैलकुलेट करेंगे, हमने ऐसे 500 को लिख दिया, इसको हमने डिवाइड किया किससे, पांच से। पांच से डिवाइड किया कितना आ गया बोलो, सौ। फिर अगेन इसको पांच से डिवाइड किया कितना आ गया, बीस। फिर मैंने इसको अगेन पांच से डिवाइड किया कितना आ गया बोलो, चार। और अभी क्या करना है, सिंपली पहले वाले रो को और पहले वाले कॉलम को कट कर दीजिए, बाकी जितने एलिमेंट बच रहे हैं जोड़ दीजिए। सौ, बीस और चार को जब आप जोड़ेंगे तो आपको कितना मिलेगा, एक सौ चौबीस जीरोस, या इसके अंत में जो शून्यों की संख्या आएगी वो कितनी आ जाएगी, वन ट्वेंटी फोर। इसका सीधा सीधा मतलब हुआ कि जब इनको आपस में क्या किया जाएगा, मल्टीप्लाई किया जाएगा, तो मल्टीप्लाई करने के बाद में जो जीरोज की संख्या बनेगी वो कितनी बन जाएगी, वन ट्वेंटी फोर। लेकिन मैं आपको बड़ी सिंपल सी बात बताऊं, कभी भी अगर आपको एग्जाम में या कोई भी क्वेश्चन ऐसा मिलता है जो मल्टीपल केस का क्वेश्चन है, तो मल्टीपल केस के क्वेश्चन को डील करने के लिए आप सिंपली एक काम करिएगा कि जो लास्ट वाला नंबर मिलेगा, देखिएगा जो लास्ट वाला नंबर मिलेगा उस लास्ट वाले नंबर को आप पहले वाले नंबर से डिवाइड कर दीजिएगा। तो जब पहले वाले नंबर से डिवाइड करेंगे तो क्या मिलेगा आपको, पाँच सौ। अच्छा बोलो ये पाँच सौ मिलेगा? अगर आप थोड़ी कैलकुलेशन समझे होंगे तो आपको शायद ये बात लग रहा होगा कि मैं ये one into two into three into four into one one into पाँच सौ की बात कर रहा हूँ। तो आप इस पर सिंपली एक फैक्टोरियल लगा दीजिएगा, ये फैक्टोरियल पाँच सौ हो जाएगा। और इसमें क्या करिएगा, इसमें कैलकुलेट पावर ऑफ फाइव, इसमें क्या करेंगे आप, कैलकुलेट पावर ऑफ फाइव, पाँच की पावर कैलकुलेट कर लीजिए और जो पाँच की पावर आएगी वही इसके लास्ट में क्या होगी, जीरो की संख्या। और आपने देखा कि यहाँ पर जो पाँच की पावर आ रही है वो कितनी आ रही है, एक सौ चौबीस या वन ट्वेंटी फोर। तो एक सौ चौबीस पाँच की पावर आ रही है जो दो की पावर से छोटी होगी, और जब हम पेयर बनाएंगे तो जो पेयर्स मेरे बनेंगे वो कितने बनेंगे, 124। तो जो लास्ट में जीरो की संख्या बनेगी वो कितनी बन जाएगी, 124। ठीक है, चलिए थोड़ी सी अपनी बात को हम और आगे बढ़ाते हैं, एक और प्रश्न लेते हैं। हमने क्वेश्चन ले लिया आपके लिए, प्रैक्टिस कराते हैं आपको। सेकंड क्वेश्चन मैं आपके लिए लेता हूँ, three into six into nine into twelve into fifteen into and so on into three thousand. मैं आपसे कहता हूं इन सारे नंबर्स को आपस में मल्टीप्लाई करिए और मल्टीप्लाई करके बताइए कि इसके लास्ट में जो जीरो की संख्या बनेगी वो कितनी बनेगी। तो बोलिए आप क्या बोलेंगे, आप सिंपली एक बात बोलेंगे कि चूंकि ये तीन के मल्टीपल की स्थिति है, तीन का टेबल चल रहा है बच्चों, चल रहा है कि नहीं? बिल्कुल। कैसे? तीन एक निम तीन, तीन दुनाई छः, तीन त्रिका नौ, तीन चौको बारह, तीन पचे पंद्रह एंड सो ऑन, तीन का टेबल चल रहा है। और मैंने आपको यही सिखाया कि कभी भी किसी भी नंबर का अगर टेबल चल रहा है तो टेबल की सिचुएशन में आप लास्ट वाले नंबर को फर्स्ट वाले नंबर से क्या करिए, डिवाइड कर दीजिए और जो आए उसको आप फैक्टोरियल के रूप में लिखिए। तो हमने क्या किया, यहाँ पर तीन हज़ार लिखा, इस तीन हज़ार को मैं डिवाइड करूंगा किससे, तीन से। तीन हज़ार को तीन से डिवाइड करूंगा तो क्या आएगा, एक हज़ार। ये एक हज़ार क्या होगा, this will be factorial one thousand जो मैंने आपको सिखाया। और इसमें आप क्या कैलकुलेट करोगे, इसमें calculate, calculate power of five, calculate power of five. पांच एक प्राइम नंबर है और किसी भी फैक्टोरियल में प्राइम नंबर की पावर निकालना हमने आसानी से सीखा हुआ है। तो हमने क्या किया, एक हज़ार को कैश कर लिया और इस एक हज़ार को मैंने डिवाइड किया किससे, पाँच से। जब मैं पाँच से डिवाइड करूंगा तो कितना आएगा, दो सौ। इसको अगेन पाँच से डिवाइड करूंगा तो कितना आ जाएगा आपका, चालीस। इसको मैं अगेन पाँच से डिवाइड करूंगा तो कितना आ जाएगा आपका, आठ। इसको अगेन पाँच से डिवाइड करूंगा तो कितना आ जाएगा, एक। और जैसे आप इतना करते हैं इसके बाद में आपको क्या करना है, पहले वाले रो और पहले वाले कॉलम को कट कर देना है और बाकी जितने टर्म बच रहे हैं उनको आपस में क्या करिए, आप ऐड कर दीजिए। तो दो सौ चालीस, आठ अड़तालीस और एक को आप जोड़ देंगे तो आपको बेसिकली ये कितना मिल जाएगा, टू फोर्टी नाइन। या इसके अंत में जो आपको जीरोज की संख्या मिलेगी या इसके अंत में जो आपको शून्यों की संख्या मिलेगी वो कितनी मिल जाएगी, दो सौ उनचास या टू फोर्टी नाइन। बोलो, उम्मीद करता हूं आपको मेरी इतनी बात समझ में आई होगी और क्लियर हुआ होगा। ठीक है, चलिए थोड़ी सी और प्रैक्टिस करते हैं, लेकिन इसमें एक बड़ा स्पेशल केस आता है वो भी मैं आपको समझाऊंगा। ठीक है, ले लेते हैं अगला क्वेश्चन। लेट अस सपोज मैंने तीसरा प्रश्न आपके लिए ये लिखा कि four into eight into twelve Four into eight into twelve into sixteen into and so one into four four four, चार सौ चौवालीस। और मैं आपसे कहता हूं कि इन्हें आपस में क्या करिए, मल्टीप्लाई करिए और मल्टीप्लाई करके बताइए कि इसके लास्ट में जो जीरोज की संख्या आएगी वो कितनी आएगी। तो इसे आप कैसे कैलकुलेट करेंगे? सिंपली मैंने आपसे बोला कि देखो बच्चों, ये चार के टेबल का नंबर चल रहा है और अगर चार के टेबल का नंबर चल रहा है तो ये जो लास्ट वाला नंबर है क्या, फोर फोर फोर, आप इसको डिवाइड कर दीजिए किससे, चार से। जैसे आप इसको चार से डिवाइड करोगे एक सौ ग्यारह आएगा और इस पर हमने क्या लगा दिया, फैक्टोरियल एक सौ ग्यारह लगा दिया। समझ पा रहे होंगे शायद आप कैसे हो रहा है। और इस फैक्टोरियल एक सौ ग्यारह में हमें क्या करना है, we will have to sorry, इस फैक्टोरियल एक सौ ग्यारह में हमें क्या करना है, तो आप बोलेंगे इस फैक्टोरियल एक सौ ग्यारह में हमें सॉरी, इसमें हमें calculate power of five, calculate power of five, पांच की पावर कैलकुलेट करना। कैसे करेंगे, एक सौ ग्यारह को मैंने लिख दिया, पांच से डिवाइड किया, पांच दुनाई दस, एक ग्यारह, पांच दुनाई दस, बाईस हो गया। इसको अगेन पांच से डिवाइड करेंगे, पांच चौको बीस। हमने पहले रो और पहले कॉलम को कट कर दीजिए, आप बाकी एलिमेंट्स को जोड़ लीजिए। तो जब आप बाईस और चार को जोड़ेंगे तो बाईस और चार कितना होता है, छब्बीस। इसका मतलब इसके लास्ट में जो शून्यों की संख्या बनेगी वो कितनी बनेगी, ट्वेंटी सिक्स या छब्बीस जीरो इसके लास्ट में क्या करने वाले हैं, बनने वाले हैं, ठीक है ना। चलिए थोड़ा सा आपको कुछ मैं और भी बातें करता हूं आपके साथ में, एक दो प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चन लिखता हूं, फिर एक आपको केस समझाऊंगा। आ, मैंने आपके लिए क्वेश्चन लिख दिया जो आपको निकालना होगा। Find out number of trailing zeros in six into twelve into eighteen into and so on into six thousand. इसके लास्ट में आपको जीरो की संख्या निकालनी है। फिर मैंने लिख दिया seven into fourteen into twenty one into twenty eight into and so on into triple seven. इसके लास्ट में जीरो की संख्या निकालनी है। तीसरा क्वेश्चन मैंने लिख दिया eight into sixteen into twenty four into and so on into eight hundred. इसके लास्ट में जीरो की संख्या निकालनी है। चौथा क्वेश्चन लिख दिया मैंने nine into eighteen into twenty seven into and so on into triple nine. मैंने कहा इन सबको आपस में क्या करिए, मल्टीप्लाई करिए, और मल्टीप्लाई करने के बाद क्या करना आपको, ट्रेलिंग जीरोज की संख्या निकालनी है।
ट्रेलिंग जीरोस की आपको संख्या क्या करनी है, कैलकुलेट करनी है, या इसके अंत में दाईं तरफ जो शून्यों की संख्या आएगी वो कितनी होगी आपको ये बताना है। मैं हल्का सा आपको हिंट भी करता हूं, आपको सिक्स थाउजेंड को डिवाइड करना है किससे, सिक्स से, जो कि छः के मल्टीपल की स्थिति है। सेवन वाले की मल्टीपल की स्थिति है, ट्रिपल सेवन को सेवन से डिवाइड कर दीजिएगा, एट हंड्रेड को एट से डिवाइड करिए, ट्रिपल नाइन को नाइन से डिवाइड करिए, और जो भी आता है कैलकुलेशन करिए, प्रॉपर आंसर निकालिए और कमेंट बॉक्स में मुझे बताइए कि इनके जो आंसर्स आपके आए वो क्या है। ठीक है, अब आप सोच रहे होंगे कि ना तो आपने पाँच के टेबल की स्थिति को डिस्कस किया, ना तो यहाँ पर दस के टेबल की स्थिति को डिस्कस किया। ये दोनों एक विशिष्ट अवस्थाएं होती हैं। तो मैं थोड़ा सा स्पेशल केस ऑफ फाइव या पाँच के मल्टीपल की विशेष स्थिति आपको समझाना चाह रहा हूं, उसको आप थोड़ा ध्यान से समझिए। ठीक है, चलो सपोज करिए मैंने क्वेश्चन आपके लिए लिखा ऐसे, आपको ट्रेलिंग जीरो निकालना है, five into ten into fifteen into twenty into and so on into five hundred. इन सारे नंबर्स को आपस में मल्टीप्लाई करिए और मल्टीप्लाई करके बताइए कि इसके लास्ट में या अंत में जो शून्यों की संख्या बनेगी वो कितनी बनेगी। तो आप बोलेंगे कि देखो मैंने आपको जो बेसिक कंसेप्ट समझाया आप उसको जरूर समझिएगा। जनरली बच्चा इसमें गलती क्या करता है मैं आपको बता दूं, इस 500 को 5 से डिवाइड करेगा और जब वो 500 को 5 से डिवाइड करेगा 100 आएगा फैक्टोरियल 100, और उसमें जब 5 की पावर कैलकुलेट करेगा तो 24 आएगा और 24 आंसर लगा देता है, जो कि बिल्कुल ब्लंडर आंसर होता है। क्यों ब्लंडर होता है इसको थोड़ा सा हम लोग समझते हैं। आप बेसिक कंसेप्ट को जहां लगाएंगे आप कभी फेल नहीं होंगे और चीज़ें आपको समझ में आती रहेंगी। देखो करना क्या है यहाँ पर, बेसिकली हमने पाँच को ऐसे लिख दिया फाइव इंटू वन, हमने दस को लिख दिया फाइव इंटू टू, हमने पंद्रह को लिख दिया फाइव इंटू थ्री, हमने बीस को लिख दिया फाइव इंटू फोर, और एंड सो ऑन बढ़ता बढ़ता चला, मैंने 500 को लिख दिया फाइव इंटू हंड्रेड। सही है। अब जब मैं बोलूंगा कि ये क्या है तो आप बोलेंगे पाँच में पाँच का मल्टीप्लिकेशन एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार एंड सो ऑन, कितनी बार हो रहा है, सौ बार। और अगर पाँच में पाँच को सौ बार मल्टीप्लाई किया गया तो क्या इसको लिख सकते हैं five raise to the power hundred into क्या बच रहा है भाई, one into two into three into four into five into and so on, last वाला नंबर आपका क्या है, हंड्रेड। ठीक है, मुझे लगता है कि अगर आप थोड़ा सा ध्यान देंगे तो भाई ये एक से लेकर के सौ तक की संख्याओं को आपस में क्या किया गया है, मल्टीप्लाई किया गया है। और अगर एक से लेकर के सौ तक की संख्याओं को आपस में मल्टीप्लाई किया गया है तो ये क्या होगा, ये फैक्टोरियल हंड्रेड होगा या क्रम गुणित का सौ होगा। तो इसे हम लोग ऐसे लिख सकते हैं five raise to the power hundred और इंटू फैक्टोरियल हंड्रेड। ठीक है, अच्छा अगर नंबर आप ट्रेलिंग जीरो के आप शुरुआत की बात को मेरे ध्यान दिए होंगे तो मैंने आपसे कहा था कि किसी भी फैक्टोरियल में पाँच की पावर दो की पावर से कम होती है। इसका मतलब एक बात ये तो तय है कि यहाँ पर जो पाँच की पावर आएगी वो दो की पावर से कम होगी, लेकिन आप देख रहे हैं कि यहाँ पर ऑलरेडी पाँच की पावर सौ भी है। इसका मतलब जो भी पाँच की यहाँ पावर आएगी वो पावर सौ में ऐड होगी, तो पाँच की हो सकता है पावर ऐसी आ जाए जो दो की पावर से क्या हो, ज़्यादा हो। और अगर दो की पावर कम हो गई पाँच की पावर से तो कभी भी जीरो की संख्या पाँच की पावर नहीं बन सकती है। इसका मतलब अब थोड़ा सा रिस्क है तो हमें चेक कर लेना चाहिए कि इसमें पाँच कितनी बार आ रहा है और दो कितनी बार आ रहा है। तो मैं एक कैलकुलेशन करता हूं जिसमें मैं दोनों की पावर को कैलकुलेट करके दिखाता हूं। सबसे पहले फैक्टोरियल हंड्रेड है, इसमें मैंने पाँच की पावर को कैलकुलेट किया, ये कितना हुआ आपका बीस, और फिर आप बीस को पाँच से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा चार। पहले रो पहले कॉलम को कट किया, बीस और चार को जोड़ेंगे तो कितना आएगा ट्वेंटी फोर। ये ट्वेंटी फोर क्या है, तो आप बोलेंगे कि यहां पर पाँच कितनी बार आ रहा है, चौबीस बार, और यहां पर पाँच कितनी बार आ रहा है, सौ बार। तो अगर मैं आपसे पूछूं बेसिकली पावर ऑफ फाइव कितना आएगा, तो आप बोलेंगे कि जो पावर ऑफ फाइव होगा वो एक सौ चौबीस होगा। एक बात और, अगर मैं दो के पावर की बात करूं तो देखिए यहां पर तो कोई दो नहीं आ रहा है, लेकिन यहां पर दो के आने की पॉसिबिलिटी है पूरी। तो हमने सौ को कैश किया और इसे मैं दो से डिवाइड करता हूं, कितना हुआ पचास। फिर दो से डिवाइड किया, कितना हो गया आपका पच्चीस। फिर दो से हमने डिवाइड किया, कितना हो गया आपका बारह। फिर हमने दो से डिवाइड किया, कितना हो गया छः। फिर हमने दो से डिवाइड किया, कितना हो गया तीन। और फिर हमने दो से डिवाइड किया, कितना हो गया आपका एक। ठीक है, अब क्या करना है, सिंपली आप पहले वाले रो और पहले वाले कॉलम को कट करिए, बाकी को जोड़ लीजिए। जोड़ करके आपको कितना मिल रहा है नाइन्टी सेवन। इसका मतलब अगर मैं आपसे पूछूं कि यहां पर पावर ऑफ टू कितना होगा, तो आप बोलेंगे कि power of two will be equal to how much, ninety seven. या इसके इस फैक्टोरियल में जो दो की पावर आएगी वो कितनी आएगी, संतानवे। अब अगर एक कंप्लीट एनालिसिस की मैं बात करूं तो इस क्वेश्चन में मेरे को एक बात समझ में आ रही है कि यहां पर जो पांच की पावर है वो कितनी है एक सौ चौबीस, और जो दो की पावर है वो कितनी है सत्तानवे। इसका मतलब सीधा सीधा ये होता है, अगर मैं कभी भी ट्रेलिंग जीरोज की बात करूंगा, जो ट्रेलिंग जीरोज की संख्या आएगी वो कितनी होगी, एक सौ चौबीस होगी या संतानवे, तो आप बोलेंगे जो ट्रेलिंग जीरो की संख्या आएगी वो कितनी आएगी नाइन्टी सेवन। क्यों, दो की पावर पांच की पावर से कम हो गई। इसका मतलब सीधा सीधा ये हो गया कि अगर कभी भी ट्रेलिंग जीरो की संख्या निकालनी होगी तो वो दो की पावर होगी और कितने के बराबर आएगा नाइन्टी सेवन। अब आप इसको मिनिमाइज करके एक बात समझ सकते हैं। देखो ये पांच के टेबल की स्थिति है कि नहीं, तो आप बोलेंगे बिल्कुल पांच का टेबल तो चल ही रहा है। अगर पांच का टेबल चल रहा है, मैंने आपको यही बोला कि कभी भी मल्टीपल की सिचुएशन है तो आप सिंपली लास्ट वाले नंबर को पहले वाले नंबर से क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। तो लास्ट वाला नंबर आपका कितना है बच्चों, पाँच सौ।
पहला वाला नंबर आपका कितना है? पाँच। पाँच सौ को पाँच से डिवाइड करेंगे तो आपको कितना मिलेगा? सौ। ये सौ नहीं है बल्कि क्या है? फैक्टोरियल सौ। लेकिन ये किसका केस चल रहा है? It is the special, special case of five. ये पांच की आपकी विशिष्ट अवस्था है और अगर ये आपके पांच की विशिष्ट अवस्था है तो सिंपली आप एक काम करिए, कभी भी अगर पांच का केस आ जाए तो पांच के केस में अभी तक आप क्या करते थे, हमेशा पांच की पावर निकालते थे ना, लेकिन पांच के केस में आप एक काम करिए, पावर ऑफ टू कैलकुलेट कर लीजिए। क्या कैलकुलेट करेंगे? पावर ऑफ टू। और दो की पावर निकालने का फैक्टोरियल में तरीका मैंने आपको पहली क्लास में ही सिखा दिया था। यहाँ पर इसको आप दो से डिवाइड करते जाएंगे, अभी हमने आपको करके यहाँ भी दिखाया। ये वैल्यू आपकी कितनी आ जाएगी? 97 जीरोस, या इसके अंत में जो ट्रेलिंग जीरो की संख्या आएगी वो कितनी आ जाएगी? 97। चलिए कुछ क्वेश्चन लेते हैं और आपको प्रैक्टिस करके दिखाते हैं। सपोज करिए आ, मेरा क्वेश्चन आ गया कुछ ऐसे, मेरे से कहा जाता है कि find out number of trailing zeros in five into ten into fifteen into twenty into and so on into two hundred. पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पच्चीस एंड सो ऑन, दो सौ को आपस में मल्टीप्लाई किया जाता है और मल्टीप्लाई करने के बाद में इसके लास्ट में जो जीरो की संख्या आ रही है वो कितनी आ रही है, आपको ये क्या करना है, कैलकुलेट करना है। तो हम सिंपली एक काम क्या करेंगे, ये मल्टीपल की स्थिति है कि नहीं, बिल्कुल है, लेकिन एक बात दिमाग में जरूर रखेंगे कि ये मल्टीपल की तो स्थिति है, लेकिन it is the case of, it is the case of multiple of five, it is the case of multiple of five. पांच के मल्टीपल की ये विशिष्ट अवस्था है। क्या करना है, मल्टीपल में हमने एक बात तो सीखा है कि जो लास्ट वाला नंबर है, इस लास्ट वाले नंबर को हम पहले वाले नंबर से डिवाइड करेंगे। जैसे आप लास्ट वाले नंबर को पहले वाले नंबर से डिवाइड करेंगे चालीस आएगा। चालीस किसका आएगा? फैक्टोरियल का। और आप बताओ इसमें आप क्या करोगे, तो आप सिंपली मेरे को बोलोगे कि इसमें हम कैलकुलेट करेंगे क्या, तो आप बोलेंगे we will calculate power of two, इसमें दो की पावर कैलकुलेट करेंगे। तो बताओ बच्चों दो की पावर कैसे कैलकुलेट किया जाएगा? आप सिंपली बोलेंगे कि एक काम करो, चालीस को पकड़ लो और चालीस को डिवाइड करो किससे, दो से। कितना हो रहा है भाई, बीस। अगेन इसको दो से डिवाइड करो, कितना हो रहा है, दस। अगेन इसको दो से डिवाइड करो, कितना हो रहा है, पाँच। अगेन इसको दो से डिवाइड करो, कितना हो रहा है, दो। अगेन इसको दो से डिवाइड करो, कितना हो रहा है, एक। पहले रो और पहले कॉलम को हमने कट कर दिया, बाकी एलिमेंट्स को जोड़ लेते हैं। तो बीस और दस कितना हुआ, तीस, पाँच पैंतीस, दो सैंतीस और एक कितना हो गया आपका, थर्टी एट। बोलो हाँ या ना। और यही थर्टी एट आपका क्या होगा, जीरोस की संख्या आएगी, या यही अड़तीस इसके अंत में शून्यों की क्या होगी, संख्या होगी। क्लियर हुआ? एक और क्वेश्चन लेते हैं, उससे आपको थोड़ी सी और प्रैक्टिस करा देते हैं, फिर अपनी बात को आगे बढ़ाएंगे। चलिए क्वेश्चन मैंने ऐसे ले लिया, let us suppose मैंने लिखा five into ten into fifteen into twenty into and so on into hundred. कहा जाता है कि इन सबको आपस में क्या करिए, मल्टीप्लाई करिए और मल्टीप्लाई करके ये बताइए कि इसके अंत में जो शून्यों की संख्या आएगी या इसके लास्ट में जो जीरोज आएंगे वो कितने आएंगे, आप इसे कैलकुलेट करिए। तो सिंपली हमने देखा कि ये पाँच के टेबल की स्थिति है। लास्ट वाला नंबर कितना है बच्चों, सौ, और पहला वाला नंबर आपका कितना है, पाँच। हमने सौ को पाँच से डिवाइड किया, बोलो कितना आ गया आपका, बीस। ये बीस नहीं है बल्कि ये क्या है, फैक्टोरियल ट्वेंटी है या फैक्टोरियल बीस है। चूंकि पाँच का केस चल रहा है इसलिए इसमें हम लोग क्या करेंगे, पावर ऑफ टू कैलकुलेट करेंगे। और जैसे हम दो की पावर कैलकुलेट करेंगे हमें पता चल जाएगा कि इसके लास्ट में जो ट्रेलिंग जीरो की संख्या आ रही है वो कितनी आ रही है। तो हमने सिंपली क्या किया, बीस को पकड़ लिया और इस बीस को हमने डिवाइड किया किससे, दो से। कितना हो गया बोलो, दस। फिर हम दो से डिवाइड करेंगे तो कितना हो गया आपका, पाँच। फिर हम दो से डिवाइड करेंगे तो बोलो कितना हो गया आपका, दो। और अगेन इसको दो से डिवाइड करेंगे तो कितना हो गया आपका, एक। बोलो हाँ या ना। अगर आपको इतनी बात समझ में आ गई तो अब आप एक काम करेंगे कि पहले रो और पहले कॉलम को कट कर देंगे और इनको आपस में क्या करेंगे, आप ऐड करेंगे। ऐड करने पर आपको क्या मिलेगा, दस पाँच पंद्रह दो सत्रह और एक कितना हो गया, अट्ठारह। इसका मतलब इसके लास्ट में जो जीरोज की संख्या बनेगी आपकी वो कितनी बनेगी, एटीन बनेगी। ठीक है, मल्टीपल में एक और लास्ट केस बनता है क्या, दस के मल्टीपल का जो विशेष कंडीशन होगा या स्पेशल स्थिति होगी उसको हम लोग कैसे डिस्कस करते हैं आपको ये समझा देते हैं। इसके बाद थोड़े से बड़े लेवल के क्वेश्चन की तरफ हम लोग कूच करेंगे। ठीक है, चलिए मैं आपको समझाता हूं कि जो टेन का मल्टीपल का केस होता है वो क्या होता है। मान लीजिए क्वेश्चन आपके लिए ऐसे लिख दिया गया है, ten into twenty into thirty into forty into and so on into and so on into one thousand. ठीक है, आराम से समझिएगा इसे। कहा जाता है इन सारे नंबर्स को आपस में मल्टीप्लाई किया जाए और मल्टीप्लाई करके लास्ट में जीरो की संख्या अगर कैलकुलेट करनी होगी तो कितना आएगा आपको ये बताना है। इससे पहले एक छोटी सी बात मैं आपको समझा दूं। अच्छा, let us suppose कभी आपको ऐसा मिले ten raise to the power five और into ten raise to the power three. अगर मैं आपसे पूछूं इसकी वैल्यू क्या है तो आप बोलेंगे ये कुछ और नहीं, it is ten raise to the power eight. अगर मैं आपसे पूछूं कि ten raise to the power eight के लास्ट में कितना जीरो है तो आप बोलेंगे जितनी पावर है उतना लास्ट में क्या है, जीरो है। बात इतना समझ रहे हैं ना? इसका मतलब मैंने मेन बात तो शुरुआत में ही आपको यही बोली थी कि कभी भी अगर आपको किसी भी फैक्टोरियल में जीरो की संख्या निकालनी है तो बेसिकली दस का पावर निकालना होता है। कहीं अगर दस का पावर मुझे डायरेक्ट मिलेगा तो उसे बिल्कुल नहीं छेड़ेंगे, जहां नहीं मिलेगा वहां कोशिश करेंगे कि उसको हम कैलकुलेट करें दो और पांच के माध्यम से। तो आप सिंपली इसको समझिएगा। यहां पर आपको क्या करना है, बेस एक बार फिर मैं आपको बना रहा हूं। इस दस को मैंने ऐसे लिख दिया टेन इंटू वन, इसे मैंने लिख दिया टेन इंटू टू, इसे मैंने लिख दिया टेन इंटू थ्री और मैं बढ़ता बढ़ता चला, इसको मैंने लिख दिया टेन इंटू हंड्रेड। बोलो हाँ या ना? अब आप देखिए दस में दस का मल्टीप्लिकेशन एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार एंड सो वन सौ बार हो रहा है। तो यहां पर इसे लिखा जा सकता है ten raise to the power hundred into one multiply by two multiply by three multiply by four into and so on और इंटू कितना हंड्रेड। बोलो ये बात क्लियर हुई आपको या नहीं क्लियर हुई? क्लियर है। आप बताइए क्या इसको ऐसे लिख सकते हैं ten raise to the power hundred और इंटू फैक्टोरियल हंड्रेड। बोलो भाई क्लियर बात है? अच्छा, क्या मैं इतना बोल सकता हूं कि अगर मैं आपसे पूछूं कि इसमें जीरो की संख्या कितनी बनेगी तो आप बोलेंगे जितनी दस की पावर है उतना लास्ट में क्या आएगा, जीरो आएगा। इसका मतलब इसके लास्ट में कितने जीरो जाएंगे, सौ जीरो। किसी तरीके से अगर इसके लास्ट में हम लोग जीरो की संख्या कैलकुलेट कर लें तो मैंने आपको शुरुआत में सिखाया अगर बीच में मल्टीप्लाई है तो जोड़ दीजिए, आपका आंसर बन जाएगा। तो इसके लास्ट में जीरो की संख्या निकालने के लिए आपको क्या सिखाया मैंने, किसी भी फैक्टोरियल में लास्ट में जीरो की संख्या निकालनी है तो उसमें आप क्या करिए, पाँच की पावर कैलकुलेट कर लीजिए। तो मैंने सौ को लिखा, कई बार हम लोग निकाल चुके हैं, पाँच से डिवाइड किया बीस, अगेन पाँच से डिवाइड किया क्या हुआ चार। पहले रो पहले कॉलम को हमने कट कर दिया, बीस और चार को जोड़ेंगे तो कितना आएगा ट्वेंटी फोर जीरोस या चौबीस शून्य। तो इसके अंत में जो शून्यों की संख्या आई वो कितनी आई, ट्वेंटी फोर जीरो। अल्टीमेटली जब आपसे पूछा जाएगा कि इस पूरे प्रोडक्ट में जो जीरो की संख्या बनेगी वो कितनी बनेगी, तो आप बोलेंगे सौ और चौबीस को जोड़ेंगे तो कितना आएगा वन ट्वेंटी फोर जीरोस या एक सौ चौबीस शून्य। बात क्लियर हुई आपको, समझ में आया? तो इस वाले वीडियो में हमने सिंपली क्या सीखा कि कभी भी अगर प्रोडक्ट में मल्टीपल की सिचुएशन आ जाए तो मल्टीपल की सिचुएशन में अगर जीरोज की संख्या कैलकुलेट करनी है तो हम क्या करेंगे। हमने तीन चार पांच एग्जाम्पल्स के माध्यम से चीज़ों को समझाने का कोशिश किया, कुछ आपको प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चंस दिए, आप उनका आंसर जरूर कमेंट बॉक्स में करें। और आपको लगता है कि इस टॉपिक के साथ में कहीं और किसी विशेष टॉपिक में आपको प्रॉब्लम चल रही है, उसको आप कमेंट बॉक्स के माध्यम से हमें बताते रहें। नंबर ऑफ जीरो के चौथे पार्ट में हम लोग कुछ अच्छे लेवल के क्वेश्चंस को आपके साथ डिस्कस करने का कोशिश करेंगे। तब तक के लिए आप सभी लोगों को ऑल द बेस्ट.